ओम गण गणपते नमः। Vinayak chaturthi Ganesh chaturthi यानी व्रत कथा कहते हैं। विनायक चतुर्थी गणेश जी को समर्पित है और ये गणेश जी पर अगर आप कोई भी पूजा, ऐसी सफल पूजा अर्चना करते हैं तो भगवान जी आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। एक दिन गणेश चतुर्दशी पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव तथा पार्वती नर्मदा नदी के किनारे बैठे थे। वहां माता पार्वती ने भगवान शिव से समय व्यतीत करने के लिए चौपड़ खेलने को कहा। शिव चौपड़ खेलने के लिए तैयार हो गए, परंतु इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करेगा, यह प्रश्न उनके समक्ष उठा तो भगवान शिव ने उनसे कुछ पूछा। तिनके एक एकत्रित कर उसका एक पुतला बनाकर उसकी प्राण प्रतिष्ठा कर दी और पुतले से कहा, बेटा हम चौपड़ खेलना चाहते हैं, परंतु हमारी हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है, इसलिए तुम बता देना कि हम दोनों में से कौन हारा और कौन जीता। इसके बाद भगवान शिव और माता पार्वती को चौपड़ खेलना शुरू हो गए। यह खेल तीन बार खेला गया, परंतु संयोग से तीनों ही बार माता पार्वती ही जीत गईं। खेल समाप्त होने के बाद बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो उस बालक ने महादेव को ही विजय बताया। यह सुनकर माता बड़े क्रोधित हो गई। माता पार्वती ने क्रोधित हो गई और क्रोध में उन्होंने बालक को लंगड़ा होने का यानी कीचड़ में पड़े रहने का श्राप दे दिया। बालक ने माता पिता से माफी मांगी और कहा कि ये मुझसे अज्ञानतावश में ऐसा हुआ है, मैंने जान पूछकर नहीं कहा, लेकिन अज्ञानतावश में कहा हुआ मैंने किसी भी द्वेष भाव से ऐसा नहीं किया था। बालक द्वारा क्षमा मांगने पर माता ने कहा, यह गणेश पूजन के लिए नाग कन्या आएंगी, उनके कहे अनुसार तुम गणेश व्रत करो, ऐसा करने से तुम मुझे प्राप्त करोगे। यह सुनकर माता पार्वती शिव के साथ कैलाश पर्वत पर चली गई, यानी लौट गई वापस। एक समय बाद उस स्थान पर नाग कन्या आई। तब नाग कन्याओं से ही श्री गणेश के व्रत की विधि मालूम करने पर उस बालक ने 21 दिन लगातार बराबर गणेश जी का पूजन विधि व्रत किया। इसी श्रद्धा से गणेश जी प्रसन्न हुए। उन्होंने बालक को मनवांछित फल मांगने के लिए कहा। उस पर बालक ने कहा, हे विनायक, मुझ में इतनी शक्ति दीजिए कि मैं अपने ही पैरों से चलकर अपने माता पिता के साथ कैलाश पर्वत पर पहुंच सकूं। और यह देख प्रसन्न हो। यह तब बालक को वरदान देकर श्री गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। इसके बाद वह बालक कैलाश पर्वत पर पहुंच गया और कैलाश पर्वत पर पहुंचने की अपनी कथा उसने भगवान शिव को सुनाई। चौपड़ वाले दिन से माता पार्वती शिव जी से विमुख हो गई थी। अतः देवी से के रुष्ट होने पर भगवान शिव ने भी बालक के बताए अनुसार 11 दिन तक श्री गणेश का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से माता पार्वती ने मन से भगवान शिव के लिए जो नाराजगी थी वह समाप्त हो गई। तब वह व्रत विधि विधान शंकर ने माता पार्वती को बताई। यह सुनकर माता पार्वती ने भी मन में अपने पुत्र कार्तिकेय से मिलने की इच्छा जागृत हुई। तब माता पार्वती ने भी 21 दिन तक श्री गणेश का व्रत किया था तथा दूबा फूल और लड्डुओं से गणेश जी का पूजन अर्चना करनी चाहिए और हर महीने की गणेश चतुर्थी पे करनी चाहिए। अगर नहीं हो सकते तो इस बार वैशाख गणेश विनायक चतुर्थी जो है ये बहुत ही खास है, बहुत अच्छे सहयोग बनने। मैंने दूसरी वीडियो में बताया कौन से सहयोग बनने दोस्तों, मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक डाल दूंगी, यहाँ से देखना, क्योंकि अगर मैं इसमें बताऊंगी तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। हमें अगर दूबा घास आप गणेश जी को अर्पित करते हैं और फूल और लड्डू से भोग लगाते हैं गणेश जी को, तो इस दिन विनायक चतुर्दशी के दिन आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना जो आपकी आधी है अधूरी है, अगर आपकी वो मनोकामना पूरी होगी। चलिए व्रत के 21वें दिन कार्तिकेय स्वयं माता पार्वती से आप मिले। उस दिन से श्री गणेश चतुर्थी यानी यह विनायक गणेश चतुर्थी व्रत सम, समस्त मनोकामनाओं को पूर्ति करने वाला व्रत माना जाता है। इस दिन आप पूरे दिन व्रत रखकर आपकी जो भी मन्नत है, जो भी मनोकामना है, वो व्रत आप रखते हैं बोलकर, तो आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होती है। व्रत किस प्रकार रखना है आपको, सुबह उठकर निवृत्त होकर स्नान करके आपको संकल्प लेना है और शिवालय जाकर आप मंदिर भी जा सकते हैं गणेश जी भगवान के। अगर आपके पास समय नहीं है या आप किसी कारणवश नहीं जा सकते हैं तो आपको संकल्प लेकर व्रत रखना। इसमें आप सिर्फ फलार या दूध का सेवन कर सकते हैं, चाय का सेवन कर सकते हैं, आपको अन्न नहीं खाना चाहिए। शाम को भगवान जी को भोग लगाकर आप कुछ भी मीठे में खा सकते हैं। भगवान को लड्डू का भोग अर्पित करके जो आप खाएं वही भगवान गणेश जी को अर्पित करें। और खाने के बाद अगर आप इसमें पीली चीज़ खाते हैं तो ये बहुत ही उत्तम है, क्योंकि गणेश जी भगवान को पीले लड्डू अवश्य बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अगर आप पीली चीज़ बनाकर मीठे में कुछ खाते हैं, भगवान गणेश जी को अर्पित करते हैं, तो भगवान जी आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। कहते हैं इस व्रत को करने से मनुष्य के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं और मनुष्य को समस्त सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं। अगर इस व्रत को आप करते हैं तो आपकी जितनी भी परेशानी है, दुख है, तो वो सारे कष्ट आपके मिट जाते हैं। और कहते हैं गणेश जी तो विघ्न हरता है, दुख हरता है, सुख देने वाले हैं। और आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना जो नहीं पूरी हो रही है, आपके कोई भी बिगड़े कार्य, रुके हुए कार्य, व्यापार रुका हुआ, आपको विनायक चतुर्दशी के दिन जो वैशाख विनायक चतुर्थी ये खास ही है, काफ़ी संयोग बन रहा है। इस संयोग में अगर आप मनवांछित फल की प्राप्ति करना चाहते हैं तो आपको संकल्प लेके भगवान गणेश व्रत रखना चाहिए और इस व्रत को आपको पूजा अर्चना के साथ करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो भगवान गणेश जी की कृपा आप पर बनी रहती है। दोस्तों, फिर कुछ अलग, फिर कुछ एक नया आपके लिए पूजा से संबंधित हिंदू शास्त्रों के अनुसार ग्रंथों से संबंधित छोटे-छोटे उपाय, छोटी-छोटी पूजा जो हम आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं। अगर वीडियो पर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक अवश्य करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आगे भी मिलती रहे और आपको पूजा से संबंधित अपने छोटे-छोटे जो हमारे त्यौहार होते हैं, हिंदू धर्म से जुड़ी वो बातें, छोटे-छोटे ग्रंथों में जो छुपे हमारे छोटे-छोटे उपाय होते हैं वो आप लोगों तक पहुंचाना। और कहते हैं इन छोटे-छोटे उपाय करने से ही हमारे जीवन में काफ़ी बदलाव आता है। हमें अवश्य करने चाहिए। थोड़ा समय अपने जीवन में अपनी लाइफ के लिए निकालना चाहिए। अगर हम ऐसे छोटे-छोटे उपाय करते हैं तो हमारे जीवन।